मोवी की शुरुआत में बेला नाम के एक पपी को दिखा जाता है जो कि एक भोती फ्यारी पपी है आपने पहले ये जरूर सुना होगा कि कुट्टे और बिल्ली की लिडाई होती है पर यहां आपको जो देखने को मिलेगा वो बिल्कुल यहट के है बेला ने अपनी जिन्द बावजुद इसके की डॉक्स और कैट किसी को नुकसाना ही पहुचाया करते थे एक दिन दो एनिमल कंट्रोल आफिसर उस घर में रेड करते ही और बेला की डॉक परिवार के सब डॉक्स को परे साथ पकड़के लजाते ही और देखते ही देखते कुछ ही पलों में बेला ब परिवार को जार दिया होता है वहीं लोकस बाकी इनसानों से अलग होता है वो रोज उनके घर आके उनको खाना खिलाता है एक दिन बेला लोकस और उलिवा को देखकर भागती भी आती है और उतनी फ्रेंडली और एनरजेटिक बेला को देखकर लोकस और उलिवा को बेला स दोनों काफी पसंद आते ही और क्योंकि बेला एक पपी है तो उसके हरे एक कीज़ खिलोना लगती है जिससे वो खिल सके और लोकस भे एक अच्छा उनर होता है और वो कभी भी उसको डाटता नहीं बलक जपकते ही बेला बड़ी हो जाती है पर वो आद भी उतनी खुश रहती है जितनी वो अपने बच्छ में हुआ करती थी एक दिन लोकस को अपने दर्वासे पे एक लेटर मिलता है जो कि उसके लेंडलोर्ड का होता है उसका लेंडलोर्ड घर को देखने आ रहा होता है और जैसे कि घर में डॉकस लाओ नहीं होते तो लोकस और उसकी मा के पास बेला को वेटेडलस असोशेशन में चुपाने के अलावा और कोई आस्ता नहीं होता बेला को तो एक कोई नया गेम लगता है जिसमें उसको बिलकुल मज़ा नहीं आ रहा होता है एक स्टोर में करे बंद होकर बेला अपने मालिक लूकस की और भौंगती है जो चछत से सब को सुना देता है अब बिल्डिंग में मौझूद हर इंसान को सीलिंग से बेला की आवास सुना देती है एक अमपलाई को बेला मिल जाती है और उसको बहां निकानने की जगह एक स्पेशल गेस्ट बनके गुरूप थेरेपी के लिए आता है थेरेपी सेशन की टाइम बेला अपने फ्रेंड ले नेचर से सब को बहुत पसंद आती है और सब बेला को डॉक्टर से बचाने के लिए उसे कई चुपा देती है खुशकिसमती से वहां सभी लोग डॉग लवर होते हैं जो बेला के लिए कुछ वहां के नियम तोडने में बिल्कुल नहीं चीजाते एक दिल बेला के साथ वह पर गए वे लोकस रॉलिवा देख रहे हैं कि बेला की पुराने घर को तोड़ा जा रहा है जिसकी वज़े से कैट्स खत्रे में होती है पर प्रॉपर्टी की मालिक को कुछ कैट्स से कोई फर्क नहीं पड़ता लुकस रॉलिवा घर को तोड़ने से रोग देते हैं और प्रॉपर्टी की मालिक पर वुच्सा करते हैं कि कई बार काम करने से भयाना परिणाम सामने आते हैं उसी रात एक एनिमर कंट्रोल आफिसर लुकस की घर आता है और बेला को खतनाक बताते हुए अपने साथ ले जाने को बोलता है ये कोइंसिडेंस नहीं होता है और बेला को बचाने के लुकस उसे एक गेम सिकाता है जिससे वो खुद अपने घर वापस भाग किया जाए अपने साथ घर ने जाने आता है और एनिमर कंट्रोल आफिसर उसे एक कड़ी चेताबनी देते हैं कि अगली बार अगर बेला पकड़ में आ गई तो बहुत बुरा होगा बिना किसी चोईस के लुकस बेला को उलिवा के किसी रिलेटिव के पास देता है जो शेहर के मार रहेते हैं और जैसा कि एनिमर कंट्रोल आफिसर उस पुरे प्रोपर्टी उनर के लिए काम कर रहा होता है तो वहीं लुकस की माँ उस आफिसर से बेला को शेहर से बाहर जान बेला अपने नए घर को पसंद करने की कोशिश तो कर रही होती है पर उससे पता होता है कि लूकस जैसा सेम नहीं है और ये लोग उसका परिवार भी नहीं है लुकस की यहां में बेला भागने कावागा ढूड़ती है और भाग निकलती है पर लूकस का घर बहुत दूर होने कि वज़े से वो कैसे बेचारें के रिए Đूइट बाती और पैचारी चलती रहती है कभी इतना के लिए वो चली भी नहीं थी बेला का सरवाइव करना बहुत मुश्किल हो जाता है और वो खाने के लिए शिकार भी करती है चुँ भाग निकलता है चलते चलते वो किसी नई टाउन में पहुंच आती है जहां उसे एक नईा दोस मिलता है जिनके साथ वो खो मज़े करती है और वो उसे भी बहुत अच्छा तरीका सिखाती है कि खाने को आसल करने का अच्छे दिल के इंसानों से खाना पाना किसी रैबिट को पकड़ने से काफी आसान है पर रात के टाइम बेला को ऐसास होता है कि वो अपने नई दोस्तों के साथ रह रहे हैं खो मज़े कर सकती है पर वो ये छोड़ के वापस लूकस के तलाश में निकलती है एक दिन बेला को खूर की स्मेल आती है और उसका पीछा करते हैं वो किसी माउंटेन पे पहुंच आती है जहां उसे एक माउंटेन लॉयन मरावा मिलता है जिसे हंटर्स में मारा होता है पास में बेला को एक माउंटन लॉइन का कभ दिखता है जिसे वो अपने साथ लगती है कि जीने के लिए उसे इनसानोंचों से खाना लेना जरूरी है जो कि कई बार बहुत असान होता था बहुते जल्दी कभ बेला जितना हो जाता है और बेला को उसे बहुत प्यार हो जाता है और वो उसकी रक्षा करने के लिए कुछ भी कर सकती है चाहे वो दूसरे जानबरों से लड़ना ही क्यों न हो एक पर क्योटीज आ जाते हैं जिने लग के लिए तीन आदमी भगा जाते हैं जैसे बेला को लगता है कि अब उसका लोकस से मिलना पास आ रहा है कब गलती से उन आदम्यों को ड्रा देता है फिर से बेला और कब अपनी नई जन्नी की शुरुआत करते हैं नए गेम्स और नए एक्स्पिरियंस के साथ बहुत इनों के बाद नया डॉग मिलने के एकसाइटमेंट में बेला और वो डॉग बहुत भूगते हैं और उनकी भूगने से वहाँ बरफ फिसल जाती है और जब डॉग का उनर हस्पिटल में होता है तो दो लोग उस नए डॉग को एडप्ट कर लेते हैं उसकी नहीं सिंदगी बुरी नहीं होती है और उसे रोस, गरम, रूम और भर पेट खाना मिलता है एक दिमोद दो आदमी बेला को और उसके नए फ्रेंड डॉग को उसके उनर के पास वापस बेज़ेते हैं जहां डॉग उसके उनर को देके बहुते खुश होता है जबकि वो उनर एक खुदगर्ज बुंडा है जो उसके डॉग की बिलकुल परवा नहीं करता बुडे माले के उन डॉग को छोड़ने के बाद दो लोग उनको अडप्ट कर लेते हैं यह जानने के बाद भी कि उसके दोस्त को नया अच्छा घर मिल गया है बेला को यह भी पता होता है कि यह उसका असनी का नहीं है और वो वहाँ से भाग जाती है और एक नए टाउन में पहुँच जाती है जहां उसे गरी बुड़ा आदमे अडप्ट कर लेता है जिसके पास कुछ नहीं होता पर फिर भी वो बेला को कभी खाले पे नहीं सोनी देता एक दिनों बुड़ा आदमी बेला को अपने साथ चेन में लॉक करके मर जाता है जिसकी वज़े से बेला उसमें फंसके रह जाती है और भूग प्यास से तड़ा प्रही होती है और बहुत ही इंतसार करने पर भी उसके ले कोई नहीं आता अब बेला उमी छोड़ देती है फिर दो बच्चे उसको ढूण लेते है वो उसे चेन्ज से राब कर देती है और बेला लॉकस को ढूने निकल बड़ती है जंगल में फिरसे बेला उसका शिकार करने के लिया आता है बेला बहुत ऐस भागती भी है पर वो अकेली होती है और भूँ के बेला उसको खेल रहे भोह बेला हार नहीं मानती है पर खुद सामने से अटेक करती है पर अकेली होके बेचारी हो कर भी कह सकती थी। तब ही एक माउंटेन लॉयन आता है और हाँ ये वही माउंटेन लॉयन है जो एक टाइम पे बेला का कब था पर अब वो कोई छोटा कब नहीं है। बेला बहुत ही खुश होती है कि जब वो अपनी फैमली के एक मेंबर को वापस ढूंड सकती है तो वो लॉकस को भी ढूंड सकती है। जाता है और दर्द में होने के बाद भी वो नहीं रुखती और चलती रहती है। पूरे दो साल के बाद फाइनली वो लॉकस के घर के दरवाजे पहुंचती है पर जैसे ही वो अंदर जाती है उससे एसास होता है कि ये वो घर नहीं है जिसे वो बच्वान में छोड़के गई थी। और जो लोग वहां रह रह रहे हैं वो उसका परिबार नहीं है। प्रकुरते जाने जेता और जैसे बेला ने उनकी हल्प की थी वैसे वह बेला की हैं तो मर जाएकी कुंकि अगर आकर है कि सारी होप खत्म हो गई पे पेट बिल्स अलाउड नहीं थी पर वेटेरियल एसोशेशन एक फैटल पॉपर्टी थी जहां अनिमल कंट्रोल की एक नहीं चलने होनी थी बेला फिर से अपने घर वापस आ जाती है जहां से वो ब्लॉंग करती थी जहां वो लोग थे और जिनसे वो बहुत प्यार करती थी लूकस और उलिवा उसे कभी नही गेम केलते हैं बेला को घर वापस आने में पूरे दोस आना जाते हैं और इसी बीच वो उन लोगों को कभी नहीं बूली थी जिनसे वो मिली थी जिनसे वो प्यार करती थी बहुत कुछ खराब सिच्वेशन देखने के बाब दी वो हमेशा काईने जेंटर डौ ही रही और यह मूवी यहाँ पर हतोती है